नमस्कार, स्वागत है आप सभी का news1india में। मैं हूं आपके साथ शाफनी पटना। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे। गाजीपुर में abbas ansari का इंतजार कर रहे परिजन। अब्बास को तीन दिनों की कस्टडी पेरोल मिली है। मुख्तार के फातिहा कार्यक्रम में शामिल होने के लिए पेरोल मिली है अब्बास को। supreme court से अब्बास को पेरोल मिली। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, कासगंज जेल से गाजीपुर लाया जा रहा है अब्बास और गाजीपुर जेल से बारह अप्रैल तक रहेगा अब्बास। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, गाजीपुर जेल में ही बारह अप्रैल तक अब्बास रहेगा। supreme court से अब्बास को पेरोल मिला है। बड़ी जानकारी आपको बता दें, अपने पिता के कब्र पर फातिहा पढ़ने को लेकर याचिका दायर की थी abbas ansari ने, जिस पर supreme court ने abbas ansari को राहत दी है और abbas ansari अपने पिता के कब्र पर फातिहा पढ़ेगा और abbas ansari के इंतजार में है सभी परिजन। आज से बारह अप्रैल तक abbas ansari गाजीपुर जेल में ही रहेगा। अब्बास को तीन दिनों की कस्टडी पेरोल मिली है। तो मुख्तार के फातिहा कार्यक्रम में शामिल होने के लिए मिली पेरोल। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां supreme court से अब्बास को पेरोल मिली।
माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने एक याचिका दाखिल हुई थी, उसमें abbas ansari को जब उनके पिता मुख्तार अंसारी साहब उनकी मिट्टी हुई तो उसमें वो शामिल नहीं हो सके थे और आज सुनवाई हुई तो चूँकि कल उनका फातिहा है दसवीं का, तो माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने उस फातिहे में उनको शिरकत करने के लिए इजाज़त दे दी है। अब रमज़ान का महीना है, फजर की अज़ान होती है सूर्योदय से पहले और फजर की नमाज के फ़ौरन बाद कुरान शरीफ की तिलावत का सिलसिला यहाँ शुरू हो जाएगा। हाँ, माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने एक याचिका दाखिल हुई थी, उसमें अब्बास।
तो मुख्तार के फातिहा कार्यक्रम में शामिल होने के लिए पेरोल मिली abbas ansari को एक बड़ी राहत supreme court की तरफ से। बता दें कि abbas ansari अपने पिता के कब्र पर मिट्टी नहीं डाल सका था क्योंकि उन्हें supreme court की तरफ से इजाजत नहीं दी गई थी, लेकिन अब दोबारा से फातिहा पढ़ने को लेकर उन्होंने याचिका दायर की थी, जिसको supreme court ने मंजूरी दे दी है। तो गाजीपुर जेल में बारह अप्रैल तक abbas ansari रहेगा और ऐसे में उनके इंतजार में उनके परिजन हैं। आज मुख्तार अंसारी की कब्र पर फातिहा पढ़ा जाएगा, जिसको लेकर पेरोल मिली है abbas ansari को और कासगंज जेल से गाजीपुर जेल में तीन दिनों तक रहेगा। अब्बास को तीन दिनों की कस्टडी पेरोल supreme court की तरफ से दी गई है और एक बड़ी राहत abbas ansari को मिली।